Exercise 1D objective questions, question number 9. On subtracting 6 from minus 5 we get, माने सिक्स, सिक्स को सब्ट्रैक्ट करना है, किससे सब्ट्रैक्ट करना है? माइनस फाइव से। माइनस फाइव से सिक्स को सब्ट्रैक्ट करने पर कितना आएगा? इसके लिए फोर ऑप्शन हैं। फर्स्ट ऑप्शन है ए ऑप्शन है वन, बी इलेवन है, C minus eleven and D none of these. तो इसको सॉल्व करके देख लेते हैं कि कितना आएगा। तो किससे सब्ट्रैक्ट करना है? माइनस फाइव से सब्ट्रैक्ट करना है, इसलिए माइनस फाइव को पहले राइट कर दिया, फिर सब्ट्रैक्ट करना है माइनस सिक्स, सिक्स को सब्ट्रैक्ट करना है। तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी? दोनों सेम साइन में है तो ऐड हो जाएंगे, तो फाइव और सिक्स को ऐड करेंगे तो इलेवन आ जाएगा, माइनस का नंबर इसलिए माइनस का इलेवन आ गया, तो माइनस इलेवन आंसर हो गया। तो माइनस इलेवन ऑप्शन कौन सा है? सी ऑप्शन है, तो C option is correct option. Question number 10, on subtracting minus thirteen from minus eight we get, माने माइनस एट से माइनस थर्टीन को सब्ट्रैक्ट करने पर कितना मिलेगा? उसके लिए फोर ऑप्शंस हैं। ए ऑप्शन है minus twenty one, B option twenty one, C option five and D option minus five. इनमें कौन सा करेक्ट आंसर है? इसके लिए सॉल्व करके इसको देखते हैं। तो किससे सब्ट्रैक्ट करना है? माइनस एट से सब्ट्रैक्ट करना है, तो माइनस एट को पहले राइट किया, सब्ट्रैक्ट करना है किसको? माइनस थर्टीन को, तो minus eight minus in bracket minus thirteen equal minus eight minus minus plus thirteen, दोनों अपोजिट साइन में है इसलिए सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो थर्टीन में एट सब्ट्रैक्ट करेंगे फाइव आ जाएगा, प्लस का बड़ा नंबर है इसलिए प्लस का फाइव आ गया, तो प्लस का फाइव आंसर हो गया। तो इसमें ऑप्शन में देख लें तो जो सी ऑप्शन है इसमें आंसर कितना दिया? फाइव दिया है, इसका मतलब C option is correct answer.